आपने मूवीज़ में कई बार ऐसे सीन ज़रूर देखे होंगे जहां लोगों को पॉकेट वॉच या पेंडुलम का यूज़ करके hypnotize किया जाता है। ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल आता है कि क्या सच में हम किसी को भी hypnotize कर सकते हैं, या किसी को भी hypnotize करके कुछ भी कराया जा सकता है, या कैसे खुद को hypnotize करके किसी एम की तरफ फोकस किया जा सकता है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे hypnosis क्या होता है, कितने तरह के hypnosis होते हैं और hypnosis से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आइए बात करते हैं आज के इस टॉपिक के बारे में और शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। Hypnosis यानी sammohan. Hypnosis को मूवीज़ और बाकी सारी जगह ऐसे दिखाया जाता है कि जैसे आप उस इंसान के सामने पॉकेट वॉच घुमाओगे और उसका माइंड स्लीप स्टेट में चला जाएगा, फिर आप उससे जो भी कहोगे वो बिना सोचे वो सब कर देगा, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता। रियलिटी कुछ और ही है। Hypnosis में इंसान अक्सर स्लीप लाइक स्टेट में या फिर लो दिखाई देता है, पर उस टाइम उनकी mental state पहले से ज़्यादा फोकस्ड होती है और अटेंशन बढ़ जाती है और वो हाइपर अवेयरनेस स्टेट में चले जाते हैं। Hypnosis is perhaps one of the most misunderstood and controversial methods of psychological treatment. Hypnosis के बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस और मिथ फैले हुए हैं, पर सच्चाई ये है कि hypnosis के काफ़ी सारे थेरेपेटिक और मेडिकल बेनिफिट्स हैं। इसके अलावा hypnosis का यूज़ करके बहुत सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को भी दूर किया जा सकता है। चलिए hypnosis की ब्राइफ हिस्ट्री देख लेते हैं। Hypnosis कोई नई बात नहीं है, इसका इतिहास कई हज़ार साल पुराना है। इसकी शुरुआत सेवनटीन सेंचुरी में हुई थी, लेकिन इसने ग्रो करना शुरू किया था एटीन सेंचुरी में। एक फिजिशियन थे फ्रांज मैस्मर। Hypnosis की शुरुआत का श्रेय मैस्मर को ही जाता है। एटीन सेंचुरी में hypnosis को मैस्मरिज्म के नाम से जाना जाता था। अब बात करें अगर psychology में hypnosis के बारे में, तो जीन मार्टिन ने hypnosis का यूज़ करके एक हिस्टीरिया को फेस कर रही महिला का ट्रीटमेंट किया था और यहीं से शुरुआत हुई थी hypnosis के psychology कनेक्शन की। इसके बाद इससे ही इन्फ्लुएंस होकर सिगमंड फ्रायड ने साइको एनालिसिस डेवलप किया और अभी प्रेजेंट में hypnosis से रिलेटेड काफ़ी सारी स्टेट और नॉन स्टेट थ्योरीज हैं, जिसमें हिलगार्ड की neo dissociation theory one of the best theory है। इतनी हिस्ट्री काफ़ी है hypnosis को समझने के लिए। अब देखते हैं types of hypnosis. यहाँ हम hypnosis के थ्री मेन टाइप्स की बात करेंगे, जिसमें पहला है गाइडेड hypnosis. ये hypnosis का सबसे सिंपल और इजी टू अप्लाई टाइप है। इसमें प्री रिकॉर्डेड इंस्ट्रक्शंस और म्यूज़िक का यूज़ किया जाता है हिप्नोटिक स्टेट को एक्टिवेट करने के लिए। बहुत सारी पेड वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशंस हैं जिनका यूज़ करके hypnosis किया जाता है।
पर ये इजी टू यूज़ है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप किसी पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। Hypnosis को ट्राई करने से पहले किसी एक्सपर्ट से एडवाइस लेना बेहद ज़रूरी होता है। इसके बाद सेकंड टाइप है हिप्नोथेरेपी। हिप्नोथेरेपी के नाम से ही आपको पता लग गया होगा, हिप्नोथेरेपी का मतलब है hypnosis का यूज़ साइकोथेरेपी के रूप में करना। हिप्नोथेरेपी का यूज़ करके बहुत सारी सीरियस मेंटल प्रॉब्लम्स को क्योर किया जा सकता है, जैसे कि एनजाइटी, पीटीएसडी, डिप्रेशन और अलग अलग तरह के डिसऑर्डर्स। लेकिन हिप्नोथेरेपी का यूज़ सिर्फ लाइसेंस फिजिशियंस और साइकोलॉजिस्ट ही कर सकते हैं। बिना प्रैक्टिस के ये सब करना आपको परेशानी में डाल सकता है। इसके बाद तीसरा टाइप जो है वो है सेल्फ hypnosis. सेल्फ hypnosis एक ऐसी प्रोसेस है जहां इंसान खुद ही खुद को हिप्नोटिक स्टेट में ले जाने की कोशिश करता है। मोस्ट ऑफन इसका यूज़ किया जाता है स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए, पेन कंट्रोलिंग के लिए, अपने इमोशंस, बिहेवियर और एटीट्यूड में चेंजेस के लिए, स्किल को एनहेंस करने के लिए। कई बार तो ओवर ईटिंग और स्मोकिंग जैसे प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए भी hypnosis का प्रयोग किया जाता है। Hypnosis आपकी डेली लाइफ की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए काफ़ी होता है। चलिए एक एम करते हैं। अगर ये वीडियो हिट करती है 2000 लाइक्स तो सेल्फ hypnosis के लिए एक डिटेल वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। ये हो गए टाइप्स hypnosis के। अब देखते हैं hypnosis का यूज़ कहाँ और कब कब किया जाता है। मूवीज़ में तो यही दिखाया जाता है कि hypnotize करने के बाद उसको बोला जाओ जाके उसका मर्डर कर दो। अब वो इंसान जाएगा और बिना कुछ सोचे उसका मर्डर कर देगा। ये hypnosis का यूज़ नहीं होता है। Hypnosis का रियल यूज़ होता है control of pain during dental procedures. इसीलिए डेंटिस्ट के सिलेबस में भी psychology पढ़ाई जाती है। Treatment and reduction of pain during child birth, to cure mental issues such as anxiety, PTSD, depression और फोबिया, बिफोर कीमोथेरेपी और एडिक्शन खत्म करना जैसे ट्रीटमेंट में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब देखते हैं hypnosis में होता क्या है और ये कैसे काम करता है। Although there are different techniques, mostly clinical hypnotherapy को एक बिल्कुल शांत थेरेपेटिक एनवायरनमेंट में किया जाता है। आपको बैठाने के बाद थेरेपिस्ट आपको गाइड करेगा एक रिलैक्स्ड फोकस स्टेट में ले जाने के लिए। उसके बाद आपको जो भी प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड एक्सपीरियंसेस और उन सिचुएशंस के बारे में सोचना होगा। एक पॉजिटिव वे में सोचने के लिए आपको कहा जाएगा, जिससे आपको मदद मिल सके उन प्रॉब्लम से लड़ने और उन्हें दूर करने के लिए। ये सिर्फ एक ओवरव्यू है हिप्नोथेरेपी का। Hypnosis के सेशन 40 मिनट से 1 घंटे तक के हो सकते हैं और इन सब के अलावा और भी काफ़ी एडिशनल प्रोसेस इसमें होती है। एक बात जो आपको ध्यान में रखना है कि जैसे hypnosis को स्टोरीज और मूवीज़ में ड्रामेटिक तौर पर दिखाया जाता है, पोर्ट्रे किया जाता है, वैसा आपके साथ कुछ भी नहीं होगा।
You will not be unconscious, asleep और in any way out of your control. आप थेरेपिस्ट की बात सुन के उसके सजेशंस को सुनते रहोगे। ये आप पर पूरी तरह डिपेंड करेगा कि आप उस पर एक्ट करना चाहते हो या नहीं, उनकी बात मानना चाहते हो या फिर नहीं। और सारी मेंटल प्रॉब्लम्स के लिए hypnosis का यूज़ नहीं किया जाता है। Hypnosis का यूज़ तभी किया जाता है जब सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है। अब देखते हैं कुछ ऐसे मिथ जो सभी लोगों के माइंड में होते हैं hypnosis को लेकर, और उन मिथ्स की रियलिटी क्या है। लोगों के मन में मिथ होता है कि hypnosis है माइंड को कंट्रोल करना, ब्रेन वॉश कर देना, एक स्लीप स्टेट में चले जाना, अनकॉन्शियस हो जाना, लेकिन hypnosis में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जब एक इंसान hypnotize होता है तो वो पूरी तरह से अवेयर होता है, कंट्रोल में होता है, नेचुरल और हार्मलेस स्टेट में होता है, और वो hypnosis से कभी भी बाहर आ सकता है जब भी वो चाहे। और hypnosis में आप ऐसा कुछ भी नहीं करोगे जो आप नहीं करना चाहते, यानी आपके विशेष के अगेंस्ट थेरेपिस्ट आपसे कुछ भी नहीं करा सकता। आप वो ही करोगे जो आप करना चाहते हो। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको hypnosis समझने में हेल्प मिली होगी और psychology में इसका क्या यूज़ होता है ये समझ में आ गया होगा। तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक, एक नई वीडियो के साथ। Thank you.